हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। सो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अष्टांग का चैप्टर नंबर एट, मात्रा स्थिति अध्याय, जो कि एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से क्वेश्चन हर बार आते हैं। सो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा वीडियो अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। Bams Medico नाम से ऐप आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर पे। अदरवाइज़ डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा सभी का, तो आप वहाँ जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी नोट्स और जो भी लेक्चर हैं वो आपको सब फुल लेंथ में ऐप पर ही मिलेंगे। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। नंबर फर्स्ट आपका हेडिंग है सम्यक आहार, यानी कि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सम्यक आहार क्या होता है। सम्यक मीन्स होता है आपका परफेक्ट। सो परफेक्ट आहार आप किसको बोलेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर उसका मतलब है स्वस्थावस्था और रोगावस्था में व्यक्ति को मात्रा में आहार सेवन करने वाला होना चाहिए। मात्रावत आहार अग्नि को प्रवृत्त करने वाली होती है। सभी गुरु और लघु द्रव मात्रा अपेक्षा करते हैं। मीन्स यहाँ पर कह रहा है कि जो आहार हमें पच जाए और जो आहार हमारे बॉडी में अच्छी तरीके से डाइजेस्ट हो जाए, जठराग्नि को बढ़ाने वाला हो, ऐसे आहार का हमें सेवन करना चाहिए, चाहे वो स्वस्थ व्यक्ति हो या फिर रोगावस्था व्यक्ति हो, ठीक है, यानी कि रोगी व्यक्ति हो। और क्या है कि लगाए सभी गुरु और लघु द्रव्य की द्रव मात्रा की अपेक्षा करते हैं। मीन्स अगर आप गुरु यानी कि हैवी डाइट ले रहे हैं तो आपको ज़्यादा नहीं खाना चाहिए मात्रा में, ठीक है। और अगर आप लघु द्रव्य भी ले रहे हैं, लघु डाइट भी खा रहे हैं, ठीक है, हल्का खाना भी खा रहे हैं, तो वो भी आपको ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ आपका। तो सम्यक आहार के बारे में आप लिख सकते हो कि जो व्यक्ति की जठराग्नि को बढ़ाने वाला होता है और जो स्वस्थ बनाए रखता है, ठीक है, और सभी गुरु और लघु आहार जो है मात्रा की अपेक्षा करते हैं। इसके बाद हमारा आता है, आप नंबर सेकंड पे देख सकते हो कि इसमें लिखा है नीचे चार टाइप बताए गए हैं आहार के, ठीक है, भक्ष्य, चोष्य, लेह और पेय। ये क्वेश्चन आपसे आ सकता है कि आहार के चार टाइप कौन से हैं। सबसे पहले आपका भक्ष्य आता है, इसका मीन्स होता है कि जो भी हम दांत से काट कर चीज़ें खाते हैं वो हमारी भक्ष्य में आ जाएंगी, जैसे रोटी। चोस से मतलब क्या होता है, चूसने वाला, ठीक है, चूस यानी कि चू करके खाया जाता है, जैसे आपका गन्ना हो गया, ठीक है, यानी शुगर केन। नंबर थर्ड पे आपका आता है लेह, तो जिसमें क्या होता है कि जीभा की सहायता से चाटा जाता है, यानी कि लेकिंग किया जाता है, जैसे आपका चटनी हो गया, ठीक है। और नंबर फोर्थ पे आता है आपका पेय, यानी को जिसको मुख से पान किया जाता है, यानी कि ड्रिंक किया जाता है, जैसे आपका जल। तो हमारे चार टाइप, चार टाइप के आहार होते हैं, भक्ष्य, चोष से लेह और पेय। इसके बाद देखो नीचे आता है गुरु और लघु आहार।
सो बताया गया कि अगर हैवी फूड और लाइट फूड है तो कैसे आपको उसका सेवन करना चाहिए। तो गुरु द्रव्यों को आदि सौहित, मीन्स सौहित का मतलब होता है तृप्ति, सेटिस्फेक्शन, कि जिसके बाद क्या हो कि आपकी पुनः खाने की इच्छा ना रह जाए, इतना खाना चाहिए। मीन्स कि आपको आधा पेट ही खाना चाहिए, ठीक है। जो भी आपके हैवी फूड है वो आपको आधे पेट तक ही खाने चाहिए। और लघु द्रव्यों को भी अत्यधिक तृप्ति अर्थात अधिक पेट भरकर नहीं खाना चाहिए, जो मैंने आपको ऊपर लाइन बताई थी। और जो हमारे लाइट फूड है उसको भी ज़्यादा आपको नहीं खाना चाहिए। जितना आहार आपका सुखपूर्वक आसानी से डाइजेस्ट हो जाए या पच जाए उसे ही मात्रावत आहार कहते हैं, ठीक है। मीन्स आपको जो अब हैवी फूड है वो ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। कितना खाना चाहिए? आधा पेट। और जो आपको लघु फूड है वो भी आपको ज़्यादा पेट रखकर नहीं खाना चाहिए। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसको हम क्या बोलते हैं? मात्रावत आहार बोलते हैं। मीन्स जो आराम से आपका पच जाए खाना खाने के बाद। इसके बाद नीचे आता है अल्प भोजन करने से क्या हानि होती है। तो तो आप खुद ही जानते हैं कि अगर आप कम खाना खाओगे तो क्या होगा, हमारा बल पुष्टि यानी कि आपका डाइजेशन सही नहीं रहेगा, बल भी नहीं होगा और रोज की वृद्धि नहीं होगी, ठीक है। अति मात्रा में कर लोगे तो क्या होगा कि दोष हमारे कुपित हो जाएंगे, इतना ही आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए दोष कुपित होने से आपके क्या लक्षण होते हैं। सबसे आपका वायु कुपित होता है तो क्या होता है, पेन करता है वायु, ठीक है। जैसे आपका शूल है, अनाहा है यानी कि पेट फूलना, अंगमर्द है, मुख का सूखना, मूर्छा, चक्कर आना, अग्नि की विषमता, पार्श्व पृष्ठ और कटी में स्तब्धता यानी कि स्टिफनेस, स्राव में आकुंचन और स्तब्धता, ये सब किसके हैं? वायु के कुपित होने के लक्षण हैं। तो अगर ये किसी को हो रहा है तो इसका मीन्स क्या है कि उसकी वायु कुपित हो रखी है। पित्त के लिए क्या लक्षण है हमारा? ज्वर, अतिसार, अंतर्दाह यानी कि जलन टाइप की महसूस होना, प्यास, मद, भ्रम और प्रलाप। ऐसे हमारे कफ कुपित होने का लक्षण है वॉमिटिंग यानी कि वमन, अरुचि, अजीर्ण, शीत ज्वर, आलस्य और शरीर में गुरुता। तो ये हमारे कफ के कुपित होने पे लक्षण है। अब यहाँ पर देखिए अजीर्ण में भोजन का परिणाम। अब सबसे पहले ये जान लो कि आप अजीर्ण का मतलब क्या होता है। तो अजीर्ण का मीन्स होता है कि जो भी आपने फूड खाया है अगर उसका पाचन नहीं हुआ है, डाइजेशन उसका नहीं हुआ है, ऐसी कंडीशन में आप दोबारा से फूड अगर ले रहे हो तो क्या होता है कि आपके दोष कुपित हो जाते हैं, जो कि रोगों की उत्पत्ति करते हैं। मीन्स वहाँ पर जो है आम का इनिशिएशन, इनिशिएशन करते हैं, यानी कि आम को उत्पन्न करते हैं। और आम क्या होता है हमारा, वो हमारे पूरे शरीर में दोष के साथ दूषित होकर रोगों की वृद्धि करता है, ठीक है।
सही लिखा है कि अगर आप अजीर्ण में भोजन करोगे तो क्या होगा, तो अति मात्रा में सेवन किए गए आहार से पीड़ित वातादि दोष उस आम यानी कि अपक्व एवं दूषित आहार द्वारा एक साथ कुपित होकर, मीन्स क्या हुआ कि हमारा जो फूड था एक तो वो डला हुआ है पेट के अंदर, इसके अलावा क्या है कि आम की उत्पत्ति भी हो चुकी है तो वो भी पेट के अंदर है, ठीक है। अब उससे क्या होगा कि दोष हमारे जो है उससे जाकर मिल गए, ठीक है। और जो हमारा आम हुआ वो अन्न में मिश्रित होकर विष्टम्भ यानी कि अवरोध कर देता है, ठीक है, आमाशय में अवरोध कर देता है, जिससे क्या होता है कि अल्सक रोग की उत्पत्ति होती है। या आम अन्न ऊर्ध्व को या आम अन्न ऊर्ध्व मार्ग एवं अधोमार्ग में विरेचन के द्वारा बाहर निकालते हुए असंयमी पुरुष में विसूचिका रोग को उत्पन्न करता है। मीन्स ये कह रहे हैं कि जो हमारा अनडाइजेस्टेड फूड है, ठीक है, उसको आम बोलते हैं, उसमें क्या हुआ कि वो दोषों के साथ मिल गया और वहीं पर वो ठहर गया, ठीक है। अलसक मतलब आलसी, तो आलसी मतलब क्या होता है कि ज़्यादा हिलता डुलता नहीं है, ठीक है, वो एक ही जगह रहता है, तो हमारा वो कहलाता है अलसक। अब क्या हुआ कि वो अगर आम अन्न यानी कि जो हमारा मिक्सचर फूड प्लस अन्न वाला जो था आम के साथ मिला हुआ, अगर वो मान लीजिए ऊर्ध्वगमन करता है, ठीक है, भवन के द्वारा बाहर निकलता है, फिर विरेचन के द्वारा अगर वो बाहर निकलता है, तो ऐसे में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पेन होता है, विसूचिका यानी कि सूची के समान जो है चुभने जैसी पीड़ा वहाँ पर होती है, इसलिए उसको हम विसूचिका रोग बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए जान लेते हैं अल्सक का लक्षण नंबर क्या बोला गया है परिभाषा, कि इसमें आहार ना तो ऊर्ध्व मार्ग यानी कि मुख भवन के द्वारा, ना अधोमार्ग यानी कि गुदा से विरेचन के द्वारा बाहर निकलता है और ना ही पचता है, ठीक है। अल्सक रोग में क्या होता है कि ना तो हमारा जो आहार है वो वोमिटिंग के द्वारा बाहर निकलता है, ना ही हमारा विरेचन के द्वारा बाहर निकलता है और ना ही डाइजेस्ट होता है। तो ऐसे में क्या होगा कि जो हमारा आमाशय में आलसी के समान गतिहीन होकर पड़ा रहता है, इसलिए इसका नाम क्या है, अल्सक। तो आई थिंक ये चीज़ मैं समझा दी मैंने आपको। इसका हमारा आता है विसूचिका के लक्षण, जो मैंने आपको बताया था। विसूची में क्या होता है कि सुई के समान आपकी पीड़ा होगी कि अत्यधिक कुपित दोष, ठीक है, अनेक प्रकार की वेदनाओं को उत्पन्न करके शरीर के अंगों में सुई के चुभने के समान पीड़ा उत्पन्न करते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, विसूचिका बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये है। अब देखो इसमें क्या है, इनके लक्षण बताए हुए हैं कि विसूचिका में वात आदि के लक्षण क्या होंगे। अगर आप वायु कुपित होती है विसूचिका में, आपको पता है कि तीनों दोष कुपित होंगे। अगर वायु कुपित होगी तो क्या होगा, शूल, भ्रम, अनाह, ये आपका क्वेश्चन आ चुका है मेडिकल ऑफिसर के एग्जाम में, ठीक है। कंपन, स्तंभन आदि लक्षण उत्पन्न होते हैं। पित्त के कुपित होने पर क्या होता है, आपका ज्वर आएगा, अतिसार, अंतर्दाह, त्रट, मूर्छा आदि जो मैंने आपको पहले बताए थे। और कफ कुपित होगा तो क्या होगा हमारा, सर्दी, भारीपन, ठीक है, वाणी का अवरोध, स्ठीवन यानी कि थूक का आना, तो ये सब हमारे विसूचक के लक्षण होते हैं।
अल्सक में भी क्या होता है, अल्सक लक्षण, अल्सक के लक्षण हमारे क्या होते हैं, अतिसार को छोड़कर जो भी शूल आदि के लक्षण हैं वो उत्पन्न होते हैं हमारे अल्सर में, ठीक है। और यहाँ पर होता है कि अगर दुर्बल है कोई और मंदाग्नि जिसकी कम है, जो दाढ़ी को धारण करता है, ऐसे लोगों में क्या होता है कि जो हमारी वायु है वो कुपित हो जाती है और अन्न मार्ग में कफ के रुक जाने के कारण जो है सो जो हमारे दोष हैं वो क्या होते हैं, कष्ट देते हैं आमाशय में स्थित होकर, ना ना तो वो बाहर न जाते हैं, ठीक है, और ना ही वो पचते हैं, तो ऐसे में क्या अल्सर की उत्पत्ति होती है। अब एक और रोग हमारा आता है दंडालशक के लक्षण, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पर तीन बताए, एक तो आपका आम से कौन कौन से रोग होंगे, एक तो आपका अल्सक होगा, ठीक है, एक होगा आपका विसूचिका, और एक हमारा क्या हो जाएगा दंडाशलक, दंड। तो ये हमारे जो रोग हैं वो तीन हमारे किससे होते हैं, आम से होते हैं। और आम क्या होता है हमारा अपक्व भोजन, ठीक है।